7.2 प्रबोधन, Enlightenment अठारवी सदी वा यूग था जिसमें यह लगने लगा था कि तर्क, विज्ञान और उधम की मदद से जीवन में सुधार आ सकता है और मनुष्य अज्ञान से ज्ञान की ओर जा सकता है लेकिन ऐसी प्रगती तभी संभव होगी जब तर्क और विज्ञान किसी के वर्चस्व या सत्ता के आगे जुके या रुके नहीं यानि ऐसी सामाजिक व्यवस्था हो जिसमें किसी का प्रभुत्व या वर्चस्व न हो और लोग अपने तर्क और ज्ञान के आधार पर निर्णय कर पाएं। ये विचार प्रबोधन नामक वैचारिक आंदोलन के माध्यम से यूरोप में फैले। ये विचार इतने प्रभावी थे कि वे अमेरिकी वो फ्रांसेसी क्रांतियों के प्रेरख बने तथा आज भी आधुनिक मानव की सोच पर हावी हैं। ऐसा नहीं है कि इन विचारों का विरोध नहीं हुआ या इनकी आलोचना नहीं हुई। हम आगे प्रबोधन के जन्म सन 1694 मृत्यू सन 1778 और दिदेरों जन्म सन 1713 मृत्यू सन 1784 इनके अलावा स्कोटलेंड के दाश्णिक डेविड हूम जन्म सन 1711 मृत्यू सन 1776 और अर्थशास्र के जनक एडम स्मीथ जन्म सन 1723 मृत्यू सन 1790 को भी इसी श्रेणी में रखा जाता है। जर्मनी में प्रबोधन के प्रमुक दाश्निक थे एमानुवेल कांट जन्म सन 1724 मृत्यू सन 1804 इन विचारों को फैलाने का श्रे जाता है फ्रेंच भाषा में अगे हम प्रबोधन के मुख्य विचारों के बारे में पढ़ेंगे।